आज से फाइनली MIUI 9 Global Stable ROM का रोल आउट होना सुरू हो गया है और इस वीडियो में मैं आपको MIUI 9 Global Stable ROM का फास्ट लुक दिखाऊंगा और आप लोग को बताऊंगा कौन-कौन सा फीचर्स मिलेगा MIUI 9 Global Stable ROM में कौन-कौन सा डिवाइसेस में आपको MIUI 9 Global Stable ROM का official update मिलेगा कबसे मिलेगा और अगर आप MIUI 9 Global Bitter ROM में है तो आप कैसे MIUI 9 Global Stable ROM में वापस ब्याक आ सकते हैं और अगर आप MIUI 8 Stable ROM में है तो आप कैसे MIUI 9 Stable ROM में update करेंगा तो दोस्तो सबसे पहले आप लोग को बतारेता हूँ यह MIUI 9 Global Stable RAM का फास्ट ओफिशियल अपडेट है और यह वार्शन का नाम है MIUI 9 9.0.3 Global Stable RAM दोस्तो MIUI 9 Global Stable RAM का ओफिशियल रोल आउट आज से यानि नवम माद 3 2017 से शुरू हो जाएगा और कौन-कौन से डिवाइसिस में आपको MIUI 9 का अपडेट मिलेगा तो कॉम्प्लिट MIUI 9 Stable RAM का लिस्ट आभी आप स्कीन से देख सकते है वाट दोस्तो सबी डिवाइसिस में एक ही साथ MIUI 9 Global Stable RAM का आपडेट नहीं मिलेगा जैसे कि MIUI 9 Global Video RAM का रोल आउट हुआ था डिफरेंट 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 बैच में तो वैसे ही MIUI 9 Stable RAM का भी आपडेट एक एक करके सबी डिवाइसिस में मिलेगा सबसे पहला बैच में है रेट भी Note 4, Mi Max 2, Mi Mix 2 यह सब डिवाइसिस में आपको MIUI 9 Global Stable RAM का आपडेट मिलेगा 3rd November यानि आद से अब इसी के साथ जिस डिवाइसिस में औरेडी Android Nougat का आपडेट मिल चुका है वो सब डिवाइसिस में MIUI 9 Global Stable RAM का आपडेट 20 November 2017 का पहले ही मिल जाएगा और उसके बाद बाकी जो भी रेश्ट आप डिवाइसिस है जिसमें अभी तक Android Master में लूँ या तो Android Lollipop version है तो वो सब डिवाइसिस में November या द अद अदिशन मर का शुरू से MIUI 9 का official OT Update मिलना शुरू हो जाएगा आप जिन लोगों ने अरेड़ी MIUI 9 Global Bitterm में अपडेट कर लिया है बाट अभी आप MIUI 9 Global Stable RAM में वापस आना चाहते है तो उन लोगों ने Xiaomi टूल को यूज करके MIUI 9 Global Bitterm से MIUI 9 Global Stable RAM में वापस बैका सकते Stable RAM यूज कर रहा है तो अभी आप लोगों को कुछ भी करने का जरूद नहीं है आपको वीडियो का डेस्रिप्शन में MIUI 9 9.0.3 Global Stable RAM का आप उसको इंस्टोल कर सकते हैं और आप अपडेटर आप यह बार चेक कर लिजिए अगर आपके पस Redmi Note 4 या तो Mi Max 2 या तो Mi Mix 2 है तो में भी आपको आपको ऑफिशेल MIUI 9 Global Stable RAM का अपडेट औरेडी मिल गया होगा एकोरिंग टु फास्ट पैच MIUI 9 Stable RAM Supported Devices लिस्ट ओके तो दोस्त अभी बात करते हैं MIUI 9 Global Stable RAM का features के बारे में और Redmi Note 4 में MIUI 9 Global Stable RAM का फास्ट लुक के बारे में क्योंकि मैं औरेडी MIUI 9 Global Stable RAM को को एक साथ नहीं मिलेगा धीरे-धीरे एड हो जाएगा जैसी कि Smart Assistant जो कि Global Stable RAM के लिए renamed as a quick shortcut feature उसके बाद quick reply form notification bar etc तो दोस्तो सबसे पहले first impression में MIUI 9 Global Stable RAM MIUI 9 Global Peter RAM के जैसा बहुत ही अच्छा से optimized है बहुत ही smooth है और application fast open हो रहा है app launching speed and home screen loading speed काफी अच्छा smooth है Redmi Note 4 में Android version Android Nougat 7.0 और यहां पे split screen का feature और यहां पे and quick switch का feature भी आपको मिल जाएगा तो यहां पे MIUI 9 Stable RAM में भी Redmi Note 4 and others Android Nougat में updated devices में split screen का feature मिल जाएगा और maybe below Android Nougat में जो भी devices है उसमे split screen का feature बाद में आ सकता है और आपको latest Android security patch का update भी मिलेगा 1 October 2017 का ओके दो दोस्तों उसके बाद आभी आपको वही दो official MIUI 9 का theme मिलेगा default MIUI 9 theme and limitless theme और MIUI 9 official default theme में same MIUI 9 beta RAM के जैसे यहां पे animated icons है उसके बाद MIUI 9 beta RAM के जैसे simple home skin editing, some of new home skin transaction effect, volume bottom में silent mode, D&D mode का feature भी है lock skin में left to right side में swipe करेंगे तो यहां पे आपको MI home, MIG emote and torch को on app करने के लिए भी option आपको यहां पे मिल जायागा उसके बाद security app में latest MIUI 9 beta RAM के जैसे सारे के सारे features आपको यहां पे मिल जायागा MIUI stable RAM में भी payment and virus scan feature, separate block list rule setup and speed boost का feature भी मिल जायागा smoothly gameplay करने के लिए calendar app में आपको सारे के सारे card का feature भी मिल जायागा जैसे की MIUI 9 beta RAM में मिलता है weather app में और detailing weather report मिलेगा gallery app में new photo editing tools भी मिलेगा उसके बाद additional setting का अंदर आपको new bottom and gisters shortcut का option भी आपको यहां पे मिल जायागा इसे आप अलग-अलग various custom gisters को set कर सकते है buttons को अलग-अलग functions के लिए आप configure कर सकते है अभी अगर quick wall feature on रहेगा और उसका 3 seconds तक कुछ भी use नहीं होगा तो quick wall skin का side में automatically disappeared हो जाएगा जो feature MIUI 9 beta ROM में भी है उसके बाद new redesign theme app और शाद में कुछ new ringtones, new wallpapers and new themes भी आपको मिलेगा उसके बाद आपको screen recording का app भी मिल जायागा MIUI 9 stable ROM में भी आपको MIUI 9 stable ROM में भी मिल जायागा और आगे और भी new interesting others features MIUI 9 global stable ROM में आने वाला है जैसे की मी drop app, new video player app, app valued smart assistant, quick reply from notification bar, etc stay tuned for more interesting update तो दोस्तो वीडियो आचला गया तो वीडियो को like and share की कि